India vs South Africa पहला टेस्ट में केएल राहुल ने एक झटके में बना डाले महान रिकॉर्ड, सिक्स के साथ ठोका शतक। टेस्ट के दूसरे दिन केएल राहुल ने सेंचुरियन में धमाकेदार शतक लगाया। केएल राहुल ने 101 रन बनाकर आउट हुए और इस शतक से भारतीय टीम पहली बार 245 रनों पे ऑल आउट हो गई। भारतीय क्रिकेट टीम ने सेंचुरियन टेस्ट में साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहली बार 245 रन बनाए। इसमें 101 रनों का योगदान केएल राहुल का ही है। केएल राहुल ने वनडे इंटरनेशनल में सेंचुरियन के साथ कमबैक किया था और फिर टेस्ट क्रिकेट में उन्होंने वैसा ही कुछ किया है। मैच के पहले दिन 70 रन पर not out लौटे केएल राहुल ने दूसरे दिन अपना शतक पूरा किया। साउथ अफ्रीका के इस मैदान पे दो शतक लगाने वाले केएल राहुल विजिटिंग बल्लेबाज बन गए हैं। इस मैदान पर केएल राहुल ने 2021 से 2022 के दौरे पे भी शतक लगाया था। तब केएल राहुल ने 101 रन की जुझारू पारी खेली थी। तब केएल राहुल ने विकेट कीपर बल्लेबाज तौर पे नहीं खेल रहे थे और प्योर बैटर के तौर पे शतक लगाया था। भारतीय विकेट कीपर में एशिया से बाहर शतक लगाने वाली एलिट लिस्ट में केएल राहुल शामिल हो गए हैं। ऋषभ पंत इस लिस्ट में चार शतक के साथ टॉप पर है, जबकि केएल राहुल ने इस मामले में विजय मांजरेकर, अजय राधरा और रिद्धिमान साहा की बराबरी कर ली है। रिद्धिमान साहा के नाम भी एशिया से बाहर एक एक शतक है। इसके अलावा साउथ अफ्रीका में एक से ज्यादा शतक लगाने वाले एशियाई बल्लेबाज केएल राहुल का नाम भी जुड़ गया है। साउथ अफ्रीका सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले एशिया बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर है। सचिन तेंदुलकर ने पांच शतक लगाए। इसके अलावा अजय मांजरेकर, तिलक वीरा और विराट कोहली के साथ साथ केएल राहुल का भी नाम जुड़ गया है।
मग।